प्रोटी दोबाई, आईटेल एंड हायर मोहबत, अकीदत, इबादत की बात हुई थी कुछ दिन, I mean कुछ एपिसोड के बाद छटवे मुकाम जुनून की भी बात हुई 26 एपिसोड में 13 मिनिट के आसपास ठेकिन मुझे क्या, मैं थोड़ी दुए सेरियल विजेल, समय के रवर बात दिया मैं तो बस उन लोगों में से हूँ जो यह जानकारी भी ले लेकर बैठे हैं या ले लेते हैं, कि वहाँ बाइक के नाम को ढख ले तो बस रॉय फील्ड दिखता है रॉय ले इन फील्ड नहीं हिसाब ये बना कि इश्क का सात्वा मुकाम मौत होता है तो आकलन लगने लगे कि क्या लीड में से किसी की मौत होने वाली है एक यूजर ने लिखा मैं कभी मैं कभी तुम ड्रामे के चाप्टर के बारे में भविश्वानिया पोस्ट करने के बारे में सोच रहा था जो कि फन्या या मौत होगी अब इसका मतलब प्रतिकात्मत या शाब्दिक हो सकता है एक यूजर ने लिखा अगर कभी मैं कभी तुम इश्ख के साथ मुकाम पर बेज़्ड है तो आखरी का मतलब उस हिसाब से घोर उदासी आने वाली है एक एगंटे की बातचीत के विडियो आई हुए है यूट्यूब पर और एक का तो टाइटल था इस शरजीना गोइन टू डाई इन कभी मैं कभी तुम पाकिस्तान में तो टॉक शो में इस बारे में बात हो रही है और लाखों लोग इसे देख रहे हैं टॉक शो में भी वही साथ स्टेजेज की बात कर जुनून के आगे क्या होता है जिससे सवार उठाए गए दूसरी तरफ कहानी पर भी लोग रियाक्ट करते मिले मुस्तफा की मा की तस्वीर लगा कर कहा गया आंटी आपको बताना था कि दुनिया के 8 बिलियन लोगों में से एक शक्स को भी आपसे हमदर दी रही है ये बात स्थापत हो चुकी है कि भारत में भी शो को देखने वाले बहुत है इंडियन कॉंटेंट क्रीटर ऐसे तमाम विडियो बनाते हैं कि लड़के छुपकर ये शो देखते हैं बात यहां तक मौच गई कि एक यूजर ने इस ड्रामे को देखने वाले लड़कों का मजाक उड़ाया तो लड़कों ने उसको ये सुना दिया और सुनाने वालों में दोनों देशों के लोग थे शहजाद मलिक नाम के एक content creator है इंस्टा बायो के मताबिक पाकिस्तान के कराची के रहने वाले है वो content creator होते हैं जो ज़्यादा team तडाम में नहीं पड़ते मतलब जिनका कोई type नहीं होता, heavy editing नहीं होती बस सूखा सा humor होता है बहुत ज़्यादा efforts देकर content को बनाते नहीं है बस effortlessly उनका content आता है और उनके PJ तक funny लगते हैं क्योंकि आपको पता होता है कि वो self aware है और क्या करना चाहते हैं 12 जुलाई को उन्होंने एक ऐसा ही video upload किया इतना बुरा है कि इतना funny है इस किस्म का मज़ाग था खूब चला देखिए फिर इस जोग के साथ वो हुआ जो किसी जोग के साथ सबसे गलत हो सकता था दूसरे comedian ने उठा लिया तीन दन पहले comedian कीकू शादा ने इस जोग को जोग बना कर फनी बनाने की कोशिश की और जसकतस कॉपी कर डाला लिकिन एक चौंक के साथ हमारी पूरी मांगा करो हमारी पूरी मांगा करो आप दोनों गलत बोल रहे आप दोनों रियोलाइस नहीं कर रहे हमारी पूरी मांगा करो जबकि होता है हमारी मांगे पूरी करो उसके बाद सेन में दोबारा आये शहजाद, इनका वीडियो चलाया और बहुत सटल वे में सुना दिया, उन्हें ट्रोल करने वालों को भी जवाब दे दिया, हमारी पूरी मांगा करो, हमारी पूरी मांगा करो, आप दोनों गलत बोल रहे, आप दोनों रियोलाइस नहीं कर रहे, आप ल वरेको ऐसा है, कॉमेडी हो तो रही है कि नहीं हो ती तो फिर तो जार बॉलिवुड के प्रफेशनल एक्टर्स भी चोरी नहीं कर रहे होते हैं जो के सब टीवी के F.I.R. में आ चुके हैं और अब नेट्फिक्स के कॉमेडी नैट्सित कापल पर आते हैं तो कॉमेडी उदर नहीं हो रही नहीं तब ही तो जहां से हो रही है, वहां से जोक्स लिए जा रहे हैं रूटीन की बात है, सा उतार है कुल जमा बात यह है कि भारतिय कॉमेडियन्स को लगा होगा किसी लड़के का वीडियो ही तो है मतब आक्ट करके डाल देंगे, किसी को क्या ही फरक पड़ेगा कौन से बड़ी बात है, इंस्टा की दील ही तो है लेकिन नाम हसवा दिया होनों में अपना तो हसवाया ही हसवाया, वह पाकिस्तानी लड़का इंगियन चानल्स का भी मजा को अड़ा आ गया अब लोग शहजाद की पोस्ट पर कह रहे है मजा आ गया, हाँ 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 वही कीकुशार्दा की पोस्ट पर लोग लिख रहे है किसी ने लिखा चोरी का कॉंटेंट तो कोई बोला आइडिया स्टोल है अब मस्त है, एक पाकिस्तानी सीरियल की थोड़ी सी बात कर ली तूसरा पाकिस्तानी क्रियेटर ने भारतिये कॉमेडियन की जो गड़बड पकड़ी वो बता दिया, अब तो कॉमेड बोक्स में मुझे जितना प्यार मिलने वाला है न पूरा वीकेंड मेरा जैसा गुजरेगा, मैं ही जानती हूँ, देखते हैं वैसे एक ज़रूरी सुचना सुनीजी, ललन टॉप अब अपने माई के पहुच रहा है यानि इस बार ललन टॉप अड़ा जमने वाला है बिहार में जगा होगी बापू सभागाद पतना और तारीख होगी 25 अक्टूबर यहां आप से मिलेंगे आक्टर, एजुकेटर, सिंगर, आई-एस ओफिसर, उंत्रिप्रिनर लिस्ट अभी खत्म नहीं हुई है, stand-up comedian और एक बढ़िया सा नाटक का भी इंतजाम है आपको क्या करना है, यह हम बता देते हैं तो तब जादा मेहनत नहीं करनी है, बस दिललेंटॉप.com पर जाना है, एक banner पर क्लिक करना है और कर लेना है register, फिर हम होंगे, आप होंगे, अड़े में होंगे, भरपूर मजे आना नहीं भूलना, हम इंतजार करेंगे अब बढ़ते हैं वापस से शो के तरफ ब्रांड किसी भी वाइरल चीज को भुनाने में कितने आगे रहते हैं, वो हमें महीप सिंग के नए आड से पता चलता है एक हेड़पोन वाली कंपनी के आड में वो फीचर हुए हैं आशीश सोलंकी के रोस्ट में मम्मी कैसी हैं पूछना और समय रहना के शो में लिखो 9-8 कहना उनका मेगा वाइरल मुमीट था दोनों को इस आड में भुनाया गया उनको पैसा मिला होगा, हमको नहीं मिला इसलिए ब्रांड का नाम हम नहीं बताएंगे कहानी आगे बढ़ती है और मम्मी कैसी हैं भी पूछवा लिया जाता है जन्ता ने इसमें भी मज़े खोज लिये कोई पूछता है और कोई बोला मम्मी कैसी हैं is permanent कोई खुश था ये कहकर कि अब सब प्रचार कर रहे हैं तो हम भी कर ही देते हैं वो कॉमेडियन अपनी दो लाइनों से कहीं गहरा है उनके साथ एक अलग तरह की काईदी की बातचीत ललन टॉप के ही शो बैठकी में की गई है आप उससे देख सकते हैं छोटा खली याद सर्दी जुकाम के कारिंट शो लेकर नहीं आया विकन प्रेडियूसर के तौर पर अगर जुकाम से राहत मिले तो उस इंटर्व्यू का लिंक प्लीज आप डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में डाल दीजेगा आशीज जी मैं बस ऐसा कह रही हूँ क्योंकि ऐसा मुझे बोलने के लिए कहा गया है स्क्रिप्ट में लिखकर अब बात कर लेते हैं पिक ओफ दे की हमने बीतर दिनों आपको अजय देवगन के हमशकलों के बारे में बताया था काजोल के हमशकलों के भी नो रूप दिखाए थे अब बारी है टॉलिवोट की एक वीडियो में हमशकले दिखे आप देखे और बताये यह किन किन के हमशकल है और धनुष के हमशकलों पर विशीर ध्यान दीजिएगा तो दोस्तों आज के सोशल लिस्ट में इतना ही बस अब मैं चली मैं जाद अच्छे लगती हुए आशीश यह आप लोग कॉमेंट वोक्स में लिखकर लड़ते रहना आशीश से मिलिएगा मंडे थाटा